नमस्कार, मैं हूं श्वेता झा और आप देख रहे हैं आज तक। आपको सीधे हम लिए चलते हैं मेरठ, जहां पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मौजूद हैं। यहां पर पैरालंपिक खिलाड़ियों का वो सम्मान करेंगे।
तो स्पोर्ट्स आइटम के लिए भी मेरठ जाना जाता है। अभी हम लोग जब मैं आया था तो मुझे यहां का प्रशासन जो यहां पर प्रदर्शनी लगी उस प्रदर्शनी को दिखाने के लिए लेके गया। स्वाभाविक रूप से हमारी सरकार ने 2018 में प्रधानमंत्री मोदी जी की प्रेरणा से एक जनपद एक उत्पाद की योजना लागू की। एक जनपद एक उत्पाद का मतलब जिस उत्पाद के माध्यम से उस जनपद की पहचान बन सके, जिस उत्पाद के माध्यम से वहां पर व्यापक रोजगार की संभावनाओं को आगे बढ़ाया जा सके और जिस उत्पाद के माध्यम से वहां पर न केवल रोजगार बल्कि निवेश की उन संभावनाओं को भी आगे बढ़ाया जा सके, उस व्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए जब हम लोगों ने चयन किया था, तमाम प्रकार के शोध करने के बाद जो हमारे सामने आया कि मेरठ को हम लोग स्पोर्ट्स आइटम के लिए चयन करेंगे। और मुझे प्रसन्नता है कि आज मेरठ ने एक लंबी छलांग इस दिशा में लगाई है और इसीलिए यहां पर अब एक मेरठ में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी भी राज्य सरकार दे रही है। मैं इसके लिए आप सभी मेरठ वासियों को हृदय से बधाई देता हूं। बहुत शीघ्र इसका कार्य प्रारंभ होने जा रहा है। इसके लिए।
और अब देखिए salman khurshid की किताब पर बवाल।
और जो हिंदुज़्म नहीं जानता है, हिंदू धर्म के बारे में नहीं जानता है या जो Islam को नहीं समझता है, उससे क्या बहस करनी।
ये सोनिया गांधी जी और राहुल गांधी के इशारे पे ही बार बार होता है।
500 साल के मुगलों और मुसलमानों के राज में हिंदू धर्म को कुछ नहीं बिगड़ा, तो अब हिंदू धर्म को खतरा किस बात का है?
के निशाने पे और कोई नहीं, देश का बहुसंख्यक, देश की आन बान शान हिंदू समाज।
Like no one killed Jessica, nobody demolished the Babri Masjid. That conclusion will forever haunt us.
इस देश को बताएं कि आज कांग्रेस पार्टी की सोच क्या है, कांग्रेस पार्टी की विचारधारा क्या है।
salman khurshid की किताब पर अब सियासी घमासान मच गया है। Hindutva के अपमान पर बीजेपी ने कांग्रेस के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। बीजेपी ने कहा है कि हिंदुओं से नफरत करना कांग्रेस की विचारधारा है। बीजेपी प्रवक्ता गौरव भाटिया ने आरोप लगाया कि सोनिया गांधी नफरत की राजनीति कर रही है।
हिंदुज़्म नहीं जानता है वो तीखी प्रतिक्रिया करेगा। और जो हिंदुइज्म नहीं जानता है, हिंदू धर्म के बारे में नहीं जानता है या जो Islam को नहीं समझता है, उससे क्या बहस करेंगे। लोग समझते हैं कि रामराज एक कॉन्सेप्शन है, एक सोच है हिंदुओं की। रामराज सिर्फ हिंदुइज्म तक सीमित नहीं है। रामराज एक व्यापक एक
ये सोनिया गांधी जी और राहुल गांधी के इशारे पे ही बार बार होता है कि इससे पहले हिंदू आतंकवाद का आविष्कार कर दिया कांग्रेस हेडक्वार्टर में, क्योंकि तुष्टिकरण की राजनीति करनी थी। राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा गांधी उत्तर दें, क्या उत्तर प्रदेश के हर शहर में जाके, हर गली में जाके यह कहने की हिम्मत उनकी होगी कि हिंदू धर्म और Hindutva का मतलब ISIS और बोको हरम की विचारधारा है?
Hindutva और अपमान घमासान salman khurshid की Ayodhya पर एक किताब से सियासी भूचाल आ गया। सलमान ने किताब में Hindutva को लेकर ISIS और बोको हरम के संदर्भ में कलम चलाकर आरोपों के तूफान खड़े कर दिए हैं। BJP ने इसे हिंदुओं का अपमान करार देकर सीधे सोनिया और राहुल से पूछा है कि क्या खुर्शीद को पार्टी बाहर का रास्ता दिखाएगी। पहले सुनिए वो बयान जहां कांग्रेस नेताओं की जुबान पर Hindutva और बयान विराजमान थे।
पूरी किताब में बताएं ना, वो ये कहें कि पूरी किताब में 300 पेजेस हैं जिसका हम समर्थन करते हैं और एक पेज है या एक सफ़ा है जिसका हम समर्थन नहीं करते हैं, फिर आगे बात करेंगे।
आपके खिलाफ कंप्लेंट तक कर दी गई है इस बात।
अरे कंप्लेन कर दी थी, यहाँ आकर टमाटर भी फेंक सकते थे, वो तो सब करते ही हैं, इसीलिए तो किताब लिखी है। अगर मैं इस बात से डरता तो मैं किताब ना लिखता। इस देश में हर एक को अपनी बात कहने का अधिकार है, मुझे नहीं है, मुझे नहीं है ना।
हमारे साथ है कांग्रेस के वरिष्ठ नेता।
अब मैंने एक किताब लिखी है, मैंने अपनी बात कह दी, अगर कोई समझता है कि इस बात की वो काट कर सकता है तो वो किताब लिख दे।
आज कहा जाता कि हिंदू धर्म खतरे में है। अरे जनाब, 500 साल के मुगलों और मुसलमानों के राज में हिंदू धर्म को कुछ नहीं बिगड़ा, कोई खतरा नहीं हुआ। खतरा केवल है तो उस मानसिकता को है, उस कुंठित सोची समझी विचारधारा को है जो देश में फूट डालो राज करो की ब्रिटिश हुकूमत की जो उस विचारधारा थी उसको प्रतिपादित कर अपने आप को कुर्सी पर बैठाने का उनका जो संकल्प है, केवल खतरा उनको है।
So like no one killed Jessica, nobody demolished the Babri Masjid.
That will forever, that conclusion will forever haunt us.
Congress party की सरकारें आजादी के बाद 55 साल देश में रही, केवल और केवल सांप्रदायिक राजनीति उन्होंने करी। कैसे समाज को बांटे, कैसे जहर फैलाएं, कैसे हिंदू मुस्लिम की राजनीति करें। विपक्ष के दलों की भी मजबूरी बन गई है कि प्रगति की बात करें, विकास की बात करें। 5 विधानसभा के चुनाव जो अगले वर्ष हैं, ये जानते हैं कि कांग्रेस का सूपड़ा साफ होने वाला है। उनकी नफरत की राजनीति को जनता नकार रही है।
रामराज एक व्यापक एक विचार है और नाम रामराज है। वैसे ही इस्लाम में जो हमारा इस्लामिक कल्चर है, बिलीफ है, उसमें निज़ाम मुस्तफ़ा होता है कि मुस्तफ़ा का निज़ाम होगा तो कैसा होगा। और अगर दोनों को आप करीब से देखें तो दोनों एक से हैं, दोनों में एक ही बात है, एक ही बात की चर्चा है, एक ही बात की सोच है, एक ही रास्ता दिखाया गया है। और इसलिए सिर्फ शब्दावली में हम ना घिर जाएं, जो उसके अंदर का जुज़ है, जो उसके अंदर का सच है, उस तक हम पहुंच सकें।
और अब देखिए कासगंज में पुलिस हिरासत में मौत पर सियासत।
वॉशरूम का जो नल है उसमें फंसा के अपना गला घोटने की खुद ने जो है वो कोशिश की थी।
5 फुट का बच्चा है, जवान हुआ है, वो 2 फुट की लेटरिन में टंकी से फांसी लगा सकता है।
दरअसल कासगंज में पुलिस की हिरासत में 22 साल के अल्ताफ की मौत पर सियासत अब उबाल पर है। मायावती ने इसे बेहद शर्मनाक करार दिया है। कासगंज के एसपी रोहन प्रमोद बोत्रे ने बताया है कि आरोपी ने जैकेट की डोरी, यानी कि जो उसने जैकेट पहनी थी उसकी हुड की डोरी का इस्तेमाल करते हुए टॉयलेट के नल से फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली है। लेकिन पुलिस की फांसी की थियोरी पर तमाम सवाल उठ रहे हैं। अल्ताफ के पिता ने कहा है कि उनके बेटे को पुलिस ने फांसी लगाकर मारा है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी सामने आ गई है जिसमें मौत की वजह हैंगिंग दर्ज की गई है, जबकि शरीर पर कोई भी चोट के निशान नहीं पाए गए हैं।
उसने पूछताछ के दौरान वहां पे बैठे पुलिसकर्मी से उसको वॉशरूम जाने हेतु अनुरोध न किया था, जिसमें हवालात में बने वॉशरूम में उसको भेजा गया। उसने एक काले कलर का जैकेट जो पहना था उसमें हुड में लगे हुए एक नाड़े से उसने जो वॉशरूम का जो नल है उसमें फंसा के अपना गला घोटने की खुद ने जो है वो कोशिश की थी। जब वो बहुत समय बाहर नहीं आया तो पुलिसकर्मी अंदर चले गए और उसको बेहोशी की हालत में उसको उठाते न हुए उसको CSC Ashoknagar Kasganj में ले जाया गया। वहां पे प्राथमिक उपचार 5-10 मिनट चलने के उपरांत उसकी मृत्यु हुई है।
यही तो मुझे खुल कर आ रहा है सामने जो सारा मैटर, तो हत्या का सब हिसाब किताब लग रहा है। 2 फुट जो ऊंचाई पे लगती है टंकी, तो बाथरूम में या लेटरिन में 2 फुट के लगभग ऊंचाई पर लगती है, तो उस बच्चे कौन लगा लेगा? 5 फुट का बच्चा जवान होगा तो वो 2 फुट की लेटरिन में टंकी से फांसी लगा सकता है?
और कोई इंसाफ नहीं
ये गलत है, ये नाइंसाफी है, मेरे साथ नाइंसाफी हो रही है।
देखिए, कोतवाली कासगंज में एक 363 366 IPC के एक प्रकरण के संदर्भ में एक व्यक्ति जिसका नाम अल्ताफ सन ऑफ चाहत मियां है, उसको थाने में अर्ली मॉर्निंग बुलाया गया था। वहां पे प्राथमिक उपचार 5-10 मिनट चलने के उपरांत उसकी मृत्यु हुई है। इस प्रकरण में पंचायतनामा भर के पोस्टमार्टम किया जाएगा। साथ ही में इस प्रकरण में जो जो पुलिसकर्मियों की लापरवाही इसमें है उनके खिलाफ एक सस्पेंशन का आदेश मेरे द्वारा किया गया है। 5 पुलिसकर्मियों को इसमें सस्पेंड किया जाएगा।
मैं अनपढ़ आदमी हूँ, मुझे क्या मालूम क्या लिखा हुआ है उसमें। मुझसे उन्होंने कहा कि अंगूठा लगा दो, और मैं अपने बच्चे मरने के बाद में आदमी का दिमाग आज भी संतुलन नहीं है मेरा दिमाग। उन्होंने कहा साइन कर दो, मैंने अंगूठा लगा। CO साहब ने कहा।
इस पूरे मामले को लेकर आगरा जोन के एडीजी ने क्या कहा, सुनिए।
कासगंज निवासी श्री विनोद भारद्वाज द्वारा अपनी नाबालिग लड़की के अपहरण की सूचना सायंकाल स्थानीय थाने पर दी गई, जिसमें उन्होंने अल्ताफ नामक व्यक्ति को नामजद किया। स्थानीय पुलिस द्वारा अल्ताफ को पकड़कर थाने लाया गया और उसके साथ आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही थी। इसी दौरान 9 तारीख को दिन में करीब 2:30 बजे उक्त अल्ताफ द्वारा थाने की हवालात में ही अपने हुडी के जो नाड़ा होता है उससे गले में फांसी लगा करके आत्महत्या का प्रयास किया गया। सूचना मिलते ही तत्काल स्थानीय पुलिस उसको हॉस्पिटल में ले गई, जहां करीब 10-15 मिनट वो जीवित रहा और उसके बाद उसकी मृत्यु हो गई। इस दुखद घटना के बाद पुलिस द्वारा और प्रशासन द्वारा मृतक अल्ताफ को उसके मुस्लिम रीति रिवाजों के अनुसार उनके परिवार को सुपुर्द किया गया, जहां पर उसको कल दफना दिया गया है।
आपको बता दें, इस पूरे मामले पर अब सियासत शुरू हो गई है। ओवैसी ने कहा है कि यह हत्या है। 2 फीट की पाइप से, जैकेट की हुड की रस्सी से कोई फांसी लगाए, ये मुमकिन ही नहीं है।
कि क्या कोई 4 फीट की नल की टूटी से कोई अपने आप को जो उसके कपड़े में जो वो था वो निकाल कर खुदकुशी कर सकता है क्या? कैसे खुदकुशी करेगा? कौन बिलीव करेगा उसको? भाई 4 फीट पर नल की टूटी है और उसके हुड में क्या धागा निकाल कर खुदकुशी कोई कर सकता है क्या? आप उसको मार सकते हैं, उससे किसी का गला घोट सकते हैं और पुलिस कस्टडी में मर जाता है। तो किस बात के लिए सस्पेंड किया गया? उनको तो अरेस्ट होना चाहिए। उसको बस लड़के का मर्डर हुआ है पुलिस स्टेशन में, वो उसकी इज्जत इसलिए नहीं की जा रही क्योंकि गरीब है और मुसलमान है। पुलिस स्टेशन में किसी का आप बोलते हैं कि टॉयलेट में 5 फीट के नल की टूटी को लगाकर खुदकुशी कर सकता है कोई?
यूपी के कानून मंत्री ब्रजेश पाठक ने कहा है कि मामला आत्महत्या का ही लगता है। ब्रजेश पाठक ने कहा है कि हालांकि जांच की जा रही है, इस मामले में जो भी दोषी होगा उसे बख्शा नहीं जाएगा।
कासगंज में भी युवक की थाने के अंदर मौत।
देखिए, पूरे प्रकरण की उच्च स्तरीय जांच चल रही है। हमारी सरकार ने पूरे मामले को बहुत ही गंभीरता के साथ लिया है। अभी प्रथम दृष्टया पाया गया है कि शायद उसने फांसी लगा करके आत्महत्या की है, लेकिन फिर भी हमारी सरकार इस मामले को लेकर बहुत ही सजग है। निष्पक्ष विवेचना की जांच दिए गए हैं। जैसे ही रिपोर्ट आएगी, हम यदि कोई दोषी है तो बिल्कुल नहीं बख्शेंगे, कड़ी कार्रवाई करेंगे।
जो विपक्षी दल है, खास करके प्रियंका गांधी है, उन्होंने कहा है कि आगरा और अब कासगंज तमाम घटनाओं का जिक्र करते हुए कहा है,
दरअसल विपक्षी दलों को लग रहा है कि जैसे कुंभ का मेला आ गया है चुनाव, पिछले 5 साल में उनकी कहीं कोई गतिविधि उत्तर प्रदेश में नहीं रही है, चाहे कांग्रेस हो चाहे समाजवादी पार्टी के लोग हों। चुनाव के समय ही घरों से निकल करके लोगों के बीच में जाकर के लोगों को बरगलाने का प्रयास कर रहे हैं। मुझे पूरा उत्तर प्रदेश के लोगों पर भरोसा है कि हम दोबारा सरकार बनाएंगे और पिछली बार से अधिक सीटें लेकर के आएंगे।
उत्तर प्रदेश में लगातार ऐसी घटनाएं सामने आ ही रही हैं। आगरा में हुई, कासगंज में हुई, ऐसी घटनाओं को कैसे देखते हैं?
जो कस्टडी डेथ का मामला है, इस पे अलग से हमारी सरकार ने एक बैठक बुलाई थी जब ये घटना आगरा में हुई थी, और सभी थानाध्यक्षों को और पुलिस अधीक्षकों को इस बात के कड़े निर्देश दिए गए हैं किसी भी प्रकार से मानवाधिकारों का उल्लंघन न हो। यदि कहीं कोई होता है तो दोषी पुलिसकर्मियों के खिलाफ भी कार्रवाई से हम नहीं हिचकेंगे।
और अब देखिए चेन्नई में मूसलाधार बारिश। चेन्नई डूब रही है। पिछले 24 घंटे से हो रही भारी बारिश से शहर में 2 फीट तक पानी भर गया है। सबसे बुरा हाल है निचले इलाकों का, जहां पानी घरों, दुकानों और अस्पतालों में भर गया है। सीएम के घर में भी पानी घुस चुका है। सीएम स्टालिन लगातार राहत और बचाव के काम का जायजा ले रहे हैं। बारिश ने अब तक 12 लोगों की यहां पर जान ले ली है और मौसम विभाग ने आज और कल भी तेज हवाओं के साथ भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है।
अस्पतालों के वार्डों में पानी भरने से मरीज, डॉक्टर सभी को दिक्कतें हो रही है। हमारे संवाददाता दिखा रही हैं ताजा तस्वीरें।
अभी हम आपके लिए लेके आ रहे हैं वो एक हॉस्पिटल के अंदर से हैं और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे पानी भरा हुआ है और यहाँ के जो लोग थे, जो पेशेंट्स थे, उन लोगों को अभी दूसरा हॉस्पिटल्स को ट्रांसफ़र कर दिया गया है। लगभग 100 से ज़्यादा पेशेंट्स यहाँ पे थे और उन सबको यहाँ से राजीव गांधी गवर्नमेंट हॉस्पिटल, ओमांदुरार गवर्नमेंट हॉस्पिटल और आईओजी को लेके गया है। और हम यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो भी इक्विपमेंट्स थे, जो भी टेबल्स, स्ट्रेचर्स वो सब थे, वो सारे चीज़ें अभी पानी के अंदर है। और ये सिचुएशन लगभग कल सुबह से भी है। और हमारे लिए यहाँ पे जो ऑफिशियल्स आए थे इंस्पेक्शन के लिए, उन्होंने कहा है कि यहाँ पे 4 मोटर्स लगा के पानी को बाहर निकालने का सारी तैयारियाँ किया गया है, पर फिर भी यहाँ पे बारिश की वजह से हम देख रहे हैं कि पानी को बाहर निकालने में बहुत ही मुश्किलियत हो रही है। और अब हम देख सकते हैं कि जो सिचुएशन अभी हो रहा है ये तांबरम के एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर है। और एक बहुत ही बड़ी चिंता की बात यह है कि जब लोग बहुत ही सिकनेस में होते हैं तो वो लोग आते हैं हॉस्पिटल में। अगर हॉस्पिटल के ही हालत ऐसा है तो क्या करें, वो है सबसे बड़ा सवाल। कैमरा पर्सन डैनियल के साथ अक्षया नाथ, Aaj Tak.
तो आपने देखा किस तरह से अस्पताल पानी पानी है, लेकिन अब आपको हम दिखाते हैं सड़कों, गलियों और दुकानों में, साथ ही साथ मकानों का क्या हाल है।
रोड पे पानी है, दुकानें में पानी है, बहुत ही तकलीफ हो रहा है चेन्नई के निवासियों के लिए। और यहाँ पे ये भी बोल रहा है कि जो बारिश है आज बहुत ही तेजी तरीके से होने वाला है, तो अभी भी बारिश कम नहीं हुआ है और थोड़ा सा ब्रेक अभी मिला है यहाँ पे बारिश में। पर आज जब हम देखेंगे और बारिश होने की ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ बोल रहा है और साइक्लोनिक फॉर्मेशन जैसे भी होने वाले हैं। तो चेन्नई सिटी में अभी ऑलरेडी 15 सेंटीमीटर्स का रेनफॉल मिला हुआ है और रेनफॉल आने का प्रोबेबिलिटीज़ है। और यहाँ पे जो कॉर्पोरेशन ऑफिशियल्स है उन्होंने बोला है कि लगभग 507 मोटर पंप्स चेन्नई सिटी के कई सारे जगह पे डाला हुआ है और वहाँ से जहाँ पे भी लो लाइंग एरियाज है पानी को निकालने के लिए पूरी कोशिश भी हो रहा है। पर हम फिर भी देख रहे हैं कि कई सारे जगह पे लोकलाइज फ्लडिंग हो रही है और ये मुसीबत लोगों को संडे से लेकर हो रहा है। संडे चेन्नई सिटी में 21 सेंटीमीटर्स का रेनफॉल हुआ है। उस टाइम से लेके अब तक हम देख रहे हैं कि कई सारे जगह पे यही सिचुएशन हो रहा है। और इसके अलावा अभी रेन के लिए जो एडवाइजरीज दिया गया है वो है कि लोगों घर के अंदर ही रहें, सेफ रहें, बच्चों को बाहर ना निकालें। उसके अलावा जो भी एसेंशियल्स है, फूड, वेजिटेबल्स, वो सारी चीज़ों को स्टॉक करने के लिए भी बताया गया है। और यहाँ पे हम देखना चाहिए कि जहाँ पे भी लो लाइंग एरियाज है वहाँ के लोगों को लिए बाहर या रेसिडेंशियल एरियाज से निकालकर रिलीफ सेंटर्स या दूसरे जगह जाने के लिए भी एडवाइजरी दिया गया है। कैमरा पर्सन डैनियल के साथ अक्षय नाथ, आज तक।
हम रुकेंगे यहां पर एक छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए आज तक। और एक बार फिर से आपको हम दिखाते हैं पानी पानी चेन्नई। जी हां, चेन्नई में मूसलाधार बारिश हो रही है। ये दो तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। एक तस्वीर सीएम हाउस के बाहर की तस्वीर है। दरअसल यही जो रास्ता है वो सीएम स्टालिन के घर तक जाता है और यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से लबालब पानी जो है वो भरा हुआ है। किसी नदी या समंदर से आपको कम नहीं लग रहा होगा। आपको बता दें कि यहाँ पर मेट डिपार्टमेंट ने कहा है कि अगले 2 दिनों तक कुछ इसी तरह के हालात यहाँ पर बने रहेंगे, इसलिए लोगों को भी सतर्क रहने की सलाह दी गई है। साथ ही साथ तेज हवा के साथ बारिश भी होगी, इसलिए लोग इस आफत के मूसलाधार बारिश से थोड़ा सतर्क रहे, सावधान रहे। जो लोग निकल रहे हैं, जिन्हें अपने काम के लिए निकलना है, उनकी मजबूरी है, लेकिन जिनको जरूरी ना हो वो अपने घरों से ना निकले। आपको बता दें कि इस मूसलाधार बारिश की वजह से अब तक 12 लोगों की चेन्नई में जान जा चुकी है। कई मकान, दुकान, रास्ते, सब जगह पानी भरा हुआ है, लबालब आपको हर जगह पानी ही पानी नजर आएगा। कई लोगों के घरों में, मकानों में, दुकानों में पानी घुस चुका है। रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए आज तक।